क्या CBI के हाथ लग गए हैं कोलकाता में लेडी डॉक्टर के मुर्डर से जोड़े हुए एहम सुबूत क्या इन सुबूतों और विडियोज ने पूरे केस का रुख बदल कर रख दिया है दरसल हाल ही में CBI ने आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर प्रिंसिपल संदीब घोष और ताला पुलिस टेशन के SHO अभीजीत मंडल को गिरफतार किया है और इन पर जो आरोप लगे हैं वो बेहाध हैरान करने वाले हैं संदीब घोष पर आरोप है कि उन्होंने रेप और हत्या के बाद वहाँ के सुबूतों को मिटाने की कोशिश की है जो कि बहुत ही गंबीर है संदीब घोष से पुलिस ने लगातार 15 दिन तक पूछताच की और 15 दिनों तक पूछताच के बाद इससे पहले 26 अगस्त 2024 को संदीब घोष का CBI ने पॉलिग्राफिक टेस्ट भी कराया था और कहा यह जा रहा है कि इस पॉलिग्राफिक टेस्ट के सामने कुछ ऐसे फैक्स कुछ ऐसी सुबूत, कुछ ऐसी लीट CBI के हाथ लगी है जिसके बाद ये मामला और गंबीर हो जाता है ऐसा बताया जा रहा है कि आरजिकर मेडिकल कॉलेज के पूर प्रिंसिपल संदीब घोष पर बहुत गंबीर आरोप हैं और इससे पहले उन पर छेडखानी तक की आरोप लग चुके है उनका जो लैप्टॉप था उससे कुछ आपत्ती जिनक वीडियो बरामत किये हैं CBI ने जो कि पुरुशों के बताये जा रहे हैं पुरुशों के असलील विडियो हैं इतना ही नहीं कि एक बार आजीकर मेडिकल कॉलिज के पूर प्रिंसिपल संदीब घोष पर एक नर्स से छेडखानी का आरोप भी लग चुका है और ये बात सब को पता है अब सवाल ये है कि आखिर संदीब घोष सुबूतों को मिटाने की कोशिश क्यों कर रहा था कहीं ऐसा तो नहीं कि लेडी डॉक्टर के मर्डर के पीछे की कहानी कुछ और ही हो ममता बैनर जी के लिए एक और जटका अब संदीब घोष जिस प्रिंसिपल को उन्होंने प्रमोट करके दूसरे मेडिकल कॉलिज भेजा था और ऐसे चो पुलिस टेशन ताला पुलिस टेशन इनकी गिरफतारी हो चुकी है इनको तो बहुत पहले गिरफतार हो जाना चाहिए था परन्तुम ममता बैनर जी की सरकार ने ऐसे लोगों को लगातार सौरक्षण दिया सवाविक है उपर के लोगों को पकड़ना चाहिए छोटे मोहरा है और उपर का जो अपसर है वह उसका और चाहिए विनीत गोयल को अपी से भी इस्तिफाह होनी चाहिए भीनी गोयल को से हटा देना चाहिए मुखा मंत्री जी को नहीं तो बंगाल याकी tulang मुखा मंत्री जी को अपने पर मट्स अपने चयर से हटा देगी